ये हैं राहुल गांधी जी। ये राजनीतिक दुनिया में ऐसे किरदार हैं जो अपने ऊट पटांग बयानों के लिए हमेशा जाने जाते हैं। कुछ समय पहले राहुल गांधी ने धमकी दी थी कि अगर उनकी सरकार आती है तो वे सभी को देख लेंगे, और अब एक बार अपने संबोधन में उन्होंने यह कह दिया है कि हिंदू धर्म में एक शक्ति होती है जिसे वह लड़ रहे हैं और उसे समाप्त कर देंगे। इस मामले पर भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता सुधांशु त्रिवेदी ने राहुल गांधी की जबरदस्त खिंचाई की है। आप खुद सुनिए राहुल गांधी ने क्या कहा और उसके बाद नरेंद्र मोदी और सुधांशु त्रिवेदी जी ने क्या कहा।
हिंदू धर्म में शक्ति शब्द होता है। हम शक्ति से लड़ रहे हैं, एक शक्ति से लड़ रहे हैं।
और उन्होंने कहा है कि उनकी लड़ाई शक्ति के खिलाफ है। मेरे लिए हर मां शक्ति का रूप है, हर बेटी शक्ति का रूप है। मैं भारत मां का पुजारी हूं और जिन्होंने कल शिवाजी पार्क में इंडिया अलायंस ने अपना घोषणा पत्र शक्ति को खत्म करने के लिए किया है, मैं इस चुनौती को स्वीकार करता हूं और मैं इन शक्ति स्वरूपा माताओं बहनों की रक्षा के लिए जान की बाजी लगा दूंगा, जीवन खपा दूंगा। क्या भारत की धरती पर कोई शक्ति के विनाश की बात कर सकता है क्या? क्या शक्ति का विनाश हमें मंजूर है? हम सब शक्ति की आराधना करते हैं कि नहीं करते हैं? पूरा हिंदुस्तान शक्ति की आराधना करता है कि नहीं करता है? अरे हमने तो चंद्रयान की सफलता को भी किसको समर्पित किया? चंद्रयान की सफलता को भी, जहां चंद्रयान ने लैंड किया, हमने उस सफलता को भी शिव शक्ति नाम देकर के शिव शक्ति को समर्पित किया है। और ये लोग शक्ति के विनाश का बिगुल फूंक रहे हैं।
कि लाख तोते को पढ़ाया पर वो हैवा ही रहा। देखिए, ये जो आज ये वाक्य बोला है, ये बहुत बहुआयामी इसके ऑब्जर्वेशंस हो सकते हैं।
जी।
पहली बात, एक पार्ट टाइम पॉलिटिशियंस को आप फोर्सिबली परिपक्व पॉलिटिशियन नहीं बना सकते, यह बात सिद्ध हो जाती है कि आप कितना भी कोशिश करें। पुराने जमाने में एक कहावत होती थी, बातई हाथी पाइए बातई हाथी पाओ। मतलब जब राजाओं का जमाना होता था तो अगर राजा आपसे खुश हो गया तो आपको हाथी दे देता था, और नाराज हो गए तो हाथी के पांव के नीचे कुचल देते थे। आज वास्तविकता में प्रजा ही राजा है, जनता राजा है। तो अपनी बातों के द्वारा लोग ऊपर भी उठ सकते हो, नीचे भी आ सकते हैं। यहाँ स्थिति क्या है कि कोई नेता हाथी पे चढ़ना ही नहीं चाह रहा, ज़बरदस्ती दस लोग उसको कंधे दे दे के चढ़ा रहे हैं, वो बेचारा फिसल के हाथी के पाँव के नीचे आ जा रहा है। यह समस्या है। दूसरी बात, इसमें भाषा और भाव की भी समस्या है, क्योंकि देखिए इसमें जो भाव है, जानते क्या है, ये कांग्रेस को ये बाईं तरफ़ से जो कागज़ आता है ना, कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो लिखा हुआ, मैं दर्शकों को बताना चाहता हूं, कांग्रेस ने अपनी विचारधारा विचारधारा तो पूरी तिलांजलि दे ली है, वो गांधीवाद वगैरह कुछ नहीं दिखता है। कार्ल मार्क्स की दो किताबें थी ना, दास कैपिटल और कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो। तो आज लेफ्ट साइड से पर्ची आती है वो कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो, भाव ही भारत के विरुद्ध का रहता है, भारतीयता का भाव ही नहीं रहता है। फिर उसमें लिखा होता अंग्रेजी में, अब ट्रांसलेट किया जाता है हिंदी में, तो भाषा और भाव दोनों में वो ऐसा अभाव उत्पन्न कर देते हैं कि अपनी सारी की सारी राजनीति का तिरोभाव वहीं पे कर देते हैं। अब मैं एक और बात कहना चाहूंगा, मैं थोड़ा यहां पर राहुल जी की बात से असहमत हूं। यह अनायास निकला बयान नहीं है। राहुल जी, आपने देखा होगा पिछले डेढ़ दो साल से दुनिया में बड़े लेवल पे एक बाकायदा श्रृंखला चल रही है, डिसमेंटलिंग ग्लोबल हिंदुत्व, यानी वैश्विक स्तर पर हिंदुत्व को नष्ट करने का अभियान। फिर भारत में ये एक बाकायदा कॉन्फ्रेंस होती है, इरेडिकेशन ऑफ सनातन धर्म, यानी हिन्दू धर्म का समूल नाश।
हाँ, उसको भूले नहीं है।
अब ये कौन लोग स्पॉन्सर करते हैं बाहर जाके? मैं ये बात कहना चाहूंगा, और इसमें भी मैं कोई ये नहीं कह रहा हूं वही है, मगर तीनों बयानों को मैं जनता के सामने रख के अपने आप उनके विवेक पे छोड़ता हूं। मगर जॉर्ज सोरोस कहता है कि एक बिलियन डॉलर मैंने निश्चित कर रखे हैं कि मोदी की सरकार को हटाना है, और फिर डिसमेंटलिंग ग्लोबल हिंदुत्व हमको विश्व स्तर पर बड़े बड़े प्रतिष्ठित विश्वविद्यालयों में दिखती है। फिर भारत में एक political party eradication of Sanatan Dharma कहती है, और उसके बाद ये कहें कि ये तो बाई चांस हो गया, असहज हो गया, सहज हो गया, यानी ये हिन्दू धर्म की शक्ति से ही लड़ना चाहते हैं। परंतु हिन्दू धर्म की शक्ति वो क्या है, उसके लिए रामचरितमानस में गोस्वामी जी ने लिखा है, अजह अनादि शक्ति अविनाशी, सदा शंभु अर्धांग निवासी। अजा है, कभी उत्पन्न नहीं हुई, अविनाशी है और सदा भगवान शंकर के साथ रहती है। हमारे यहां इसीलिए एक तरफ हमारे प्रधानमंत्री जी हैं जिन्होंने चांद के उस अछूते कोने को जिसको भारत ने छुआ, दक्षिणी ध्रुव को नाम दिया पॉइंट शिव शक्ति, जो नारी शक्ति वंदन संसद से लेके शक्ति का वंदन चंद्रमा की सतह तक कर रहे हैं।
जी।
और दूसरे ये है, और मैं एक और बात कहना चाहूंगा, ये शक्ति के प्रति इनकी हिकारत इतनी है कि भारत माता की जय बोलने से कतराते हैं और उसका विरोध करने वालों के समर्थन में खड़े हो जाते हैं, कहीं भारत माता की फोटो तक नहीं दिखाते हैं।
आ रहा हूं, आ रहा हूं जी,
और एक बात कह दूं, ये आज से नहीं है, ये तो नेहरू गांधी के जमाने से है। वंदे मातरम का वो हिस्सा जिसको कांग्रेस ने त्याग दिया जिन्ना के दबाव में, मुस्लिम लीग के दबाव में, उसकी एक पंक्ति मैं अपने प्रबुद्ध यहाँ पर जो पैनलिस्ट बैठे उनको याद दिलाना चाहता हूं। उसकी आगे की लाइन जो हटा दी गई वंदे मातरम से, वो क्या था? अबला केनोमा कोई तुम्हें बोले, हृदय तुम्ही मां भक्ति, भुजये तुम्ही मां शक्ति, तुम दुर्गा दश प्रहर धारणी, कमला कमलदर विहारणी। तो शक्ति तो भारत माता है मान्यवर, जिसके लिए वंदे मातरम की ही आगे की लाइन थी, हृदय तुम्ही मां भक्ति, हृदय में तुम भक्ति हो, भुजये तुम्ही मां शक्ति, जो आप हाथ में शक्ति हो और आप कमला कमलदर विहारणी हो। मगर क्या बताएं, समस्या क्या है कि अब मजबूरी में, और मैं अंत में एक और बात कह दूं, मैं पुनः ये बात कह चुका था, तब मैं मजाक में कहता था, अब गंभीरता से कहता हूं।
बोलिए ना राजेश जी आ रहा हूं।
ये राहुल गांधी की न्याय यात्रा जब शुरू हुई उस समय, उससे पहले कांग्रेस के लोग कहते थे राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा का मुहूर्त ठीक नहीं था।
हाँ जी।
मैं पुनः कहूंगा, गंभीरता से विचार करवाएं, ये किस मुहूर्त में राहुल गांधी ने अपनी न्याय यात्रा शुरू की थी। मतलब बर्बादियों का ऐसा जलजला आया है उसके बाद से, और अंत आते आते हिंदू धर्म की शक्ति से लड़ने का बयान दे दिया। मुझे लगता है कोई बहुत मारक दशा में, किसी बहुत मार्केस की दशा में इन्होंने शुरुआत की होगी, और वो भी हो सकता है वामपंथियों के चक्कर में बेचारे न किया होगा, क्योंकि देखिए गुवाहाटी से शुरू किए थे तो चौपाटी में देवड़ा जी छोड़ दिए थे, एक लाइन में बता दे रहा हूं। बंगाल पहुंचे तो दीदी ने मुंह मोड़ लिया था, झारखंड पहुंचे तो सीएम की कुर्सी चली गई थी, बिहार पहुंचे तो उनके सूत्रधार नीतीश कुमार जी मझधार में छोड़ के चले गए थे, उत्तर प्रदेश पहुंचे जयंत चौधरी जी ने छोड़ दिया था, और सपा से गठबंधन किया, सपा के साथ विधायक छोड़ के चले गए, हिमाचल पहुंचे नहीं, हिमाचल में party गड़बड़ा गई, और जब तक बंबई पहुंचे क्या क्या करने लगे और मुंह से ये निकल गया।
राजेश जी बताओ, coming to you, thirty seconds, thirty seconds.
तो मैं सिर्फ ये कहता हूं, ये एक सुविचारित मानसिकता की सहज अभिव्यक्ति है, और एक ऐसे नेता को नेता बनाने का प्रयास जो नैसर्गिक नेता नहीं है, उसके ऊपर थोप थोप कर वो करने का प्रयास करें, जिसे उर्दू के एक शेर में अंत में कहना चाहता हूं, इसको कोई शब्दशः न ले, कि लाख तोते को पढ़ाया पर वो हैवा ही रहा।